Janmanch ने इनका पहला वीडियो किया और पहले वीडियो को लगाया, आप देख सकते हैं।
मैं पहली बार आ रहा हूँ। ये, ये
लेकिन अगर आप किसी से जब बयान लेते हैं, आप वीडियो कट करते हैं तो गलती किसकी है? वीडियो बनाने वाला का, पत्रकार की गलती है।
पत्रकार की गलती भाई, सीधी सी बात है। आ, इस तरह से बिहेव नहीं होना चाहिए।
और ये बच्ची है, इसका उम्र देख लीजिए कितना, तेरह बारह तेरह साल होगा। इसको मेंटल टॉर्चर करना कहाँ तक सही है आप बताइए।
अरे ठीक है, अच्छा नहीं, एक एक गलत है, इसको मैं नहीं मानता।
आप कहाँ से आए हैं?
मैं भारत का इकलौता पत्रकार हूँ, अच्छी को टॉर्चर करके ये गलत है। मैं भी पत्रकार हूँ, अब मैं भारत लेवल पे काम करता हूँ, पूरी
ये गलत है।
चिल्ला चिल्ला के
भारत लेवल।
नहीं, मैं मैं भी आपकी बातों से सहमत हूँ। कोई पत्रकार आए तो प्यार से शांति से जो सवाल करना है करे।
आप भी पत्रकार हैं ना? नहीं माता जी, मैं ये नहीं कर ये नहीं कर लेकिन अच्छा अच्छा ये बताइए, चिल्ला के क्या साबित, इसे उगलवाना चाहते हैं कि कह दो कि मैं हत्यारा हूँ, मैं हत्या की हूँ, यही साबित करना चाहते हैं।
मैं भी इस बच्ची की बातों से सहमत हूँ, मैं भी इनकी बातों से सहमत हूँ। नहीं, ये तो गलत है ये
एक काम आपका नहीं है, एक काम पुलिस और प्रशासन का है। आप नहीं कह सकते हैं किसी को, चाहे हम हो, हम हमारी औकात नहीं है क्या कि कहेंगे बोलो क्यों नहीं बोलोगी, ये मेरी औकात नहीं है। मेरी औकात ये है कि बेटा बताओ, बेटा बताओ हकीकत क्या है, बेटा बताओ, ठीक है।
देखलियै बोले रहथिन केना केना कोन भेलै एक बच्चा एक यही बच्चा एकरा से बढ़ि के एक बोले लागलखिन।
अच्छा जो सच्चाई है कि मतलब इस तरह से चलिए उजागर कर देना। अब ये नहीं है हम हथकड़ी लेके नहीं घूमेंगे कि चलो तुमको हथकड़ी लगा। हमारा काम है कि आप हत्यारा हो कि नहीं हो, हत्या की हो कि नहीं हो, अगर की हो तो ठीक है, नहीं हो तो फिर आप बयान दो। सिर्फ बयान लेना मेरा काम है और बयान को पब्लिक के बीच में रखा। अब पब्लिक डिसाइड करेगी कि कहाँ तक ये सही है, कहाँ तक ये सही है। दूसरी चीज़, प्रशासन का काम है इनको हत्यारा ठहराना चाहे फांसी लगाना। आपकी औकात नहीं है। बड़ा बहुत बड़े लेवल के चैनल को मैं बता दूं, उनकी भी औकात नहीं है कि इनको फांसी पे चढ़ा सकती है। ये पुलिस का काम है, जज का काम है, वकालत का काम है।
बिल्कुल। जैसा कि जोश एक्सप्रेस के पत्रकार बोल रहे हैं कि मीडिया का काम होता है सिर्फ घटनास्थल पर जाकर के वहाँ जो भी घटनाएं घटी उसके बारे में जानकारी इकट्ठा करना, जो घटना उसको समाज के सामने लाना।
जी उजागर कर देना, उजागर कर देना।
लेकिन अब सज़ा दिलाना ये तो कोर्ट और थाना का मैटर है। आप कौन होते हैं फैसला करने वाले?
नहीं, जजमेंट आप नहीं कर सकते हैं, हम नहीं कर सकते हैं भाई।
आप कौन होते हैं? तो इस तरह के जो यूट्यूबर पत्रकार हैं उन लोगों को मैं कहना चाहता हूं कि इस तरह से आप लोग जो रिपोर्टिंग कर रहे हैं उस पर आप करना बंद कीजिए। आप
सवाल एक खड़ा होता है, सवाल सबसे पहला चीज़ ये है कि हर चीज़ के दायरे को समझना बहुत ज़रूरी है। पत्रकार की परिभाषा एक ही है कि इन्फॉर्मर, इन्फॉर्मेशन को हमें देना है और इन्फॉर्मेशन दो तरीके से दिया जा सकता है, एक तो फेस लेकर और दूसरे गोपनीय, जिसको हम खोजी पत्रकारिता भी कहते हैं। और यहाँ ये नहीं है, भारत का आर्टिकल 91 हर किसी को बोलने और सुनने और चुप रहने का अधिकार देता है। किसी को हम मानसिक प्रताड़ना नहीं कर सकते हैं और मानसिक प्रताड़ना करने के लिए हमारा संविधान भी हमें इजाज़त नहीं देता है। बेशक एक पत्रकार का कर्तव्य है कि अगर ये बाइट नहीं दे रही हैं तो अपने परिभाषा में 10 कदम उनसे हटकर दूर, 10 कदम उनसे दूर हटकर, और ये कह सकते हैं कि सच्चाई को दिखाने में ये हमारी सहयोग नहीं कर रहा है लोग।
कोई बात नहीं बेटा, कोई ना, घबराओ नहीं।
इससे जाहिर होता है कि कहीं ना कहीं ये दोषी हैं, लेकिन जबरन हम उसके दरवाजे पर जाकर चिल्लाए और उसको बलपूर्वक प्रयास करे कि तुम बोलो तुम बोलो, ये कतई पत्रकार की कोई दायित्व नहीं है। और हम मुजफ्फरपुर से आए हुए हैं और मुजफ्फरपुर से पत्रकार का काम है ना पक्ष और ना विपक्ष। तो कुछ लोग जो है,
पत्रकार का तो काम ही होता है निष्पक्ष पत्रकारिता करना।
हाँ, निष्पक्ष पत्रकारिता करना,
तो इस टाइप के कुछ जो यूट्यूबर पत्रकार आ जाते हैं उसके लिए क्या कहना चाहेंगे, क्या कहना चाहेंगे?
तो, तो ब्लॉगिंग करते हैं। सुनिए, सुन लीजिए, जो ब्लॉगर है वो भी दिखाता है आके। मैं देखा हूँ पहला मैं इनका वीडियो देखा था, ब्लॉगिंग, ब्लॉगिंग का क्या मतलब है?
नहीं तो वो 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 नहीं नहीं तो वो इंसाफ इंसाफ जो होता है, इन
ब्लॉगिंग का उसको पता ही नहीं कि ब्लॉगिंग का मतलब क्या होता है।
ब्लॉगिंग को किसने अधिकार दिया किसी क्राइम रिपोर्ट को कवर करना?
न्यूज नहीं नहीं, ये क्राइम रिपोर्ट हुआ, ये क्राइम रिपोर्ट हुआ मेरे पास।
ये तो एकदम गलत है, इसको मैं नहीं मानता।
देखिए मैं आपको मैं आपको स्वयं बताता हूँ।
उस आरती वाला मैटर में
ये है नेशनल यूनियन जर्नलिस्ट, जर्नलिस्ट यानी बिहार से हम हैं, यानी पत्रकारों की एक समूह होती है और एक संगठन होता है, ऑर्गेनाइजेशन, जिसको भारत सरकार मान्यता देती है और यहाँ तक कि डिस्ट्रिक्ट डीपीआरओ भी उसको मान्यता देता है, जिसको रिपोर्टर के दर्ज मिलती है कि पत्रकारिता के दायरा क्या है, इसको समझ में आता है।
एक संगठन होता, ऑर्गेनाइजेशन होता।
और केवल एक माइक लेकर और एक चैनल बनाकर वो रिपोर्टिंग नहीं, बल्कि उसको ये कहा जा सकता है कि वो एक बिजनेस करने बैठा हुआ है, अपने व्यूज के ऊपर जो है वह काम कर रहा है। फिर भी हम उनके लोगों को भी सम्मान देंगे कि आप किसी भी रास्ते एक इन्फॉर्मेशन का काम करते हैं और सही इन्फॉर्मेशन का काम करते हैं, इसके लिए दिल से शुक्रिया। किंतु आपके इन्फॉर्मेशन ऐसा नहीं होना चाहिए कि पूरे ब-, ब-, पत्रकार जगत का नाम केवल एक व्यक्ति के कारण। चूँकि अभी मान लीजिए कि एक यादव परिवार में एक हत्या हुई है, एक यादव परिवार की लड़की, एक कानो समाज की लड़की की घटना है, ये जो है समाज टू समाज यादव कुशवाहा का, तो ये कहीं ना कहीं ये पूरे यादव के लिए एक सवाल खड़ा हो जाता है।
यादव कुशवाहा
मैं भी यादव हूँ, लेकिन ये सवाल जो है पूरे यादव के लिए खड़ा होता है कि भाई यादव की लड़की ने ऐसा किया, जो बोल रहा था वो भी यादव है, नहीं नहीं जो बोल रहा था वो भी यादव है।
अरे वो भी तो यादव था जो बोल रहा था, अभी इनसे जो टच कर रहा था वो भी यादव है।
तो अब सवाल, हाँ, सब सवाल ये बनता है कि तमाम जितने भी पत्रकार हैं, तमाम, हाँ, जितने जितने भी पत्रकार हैं, मैं उनसे यही कहूँगा,
हाँ अरे ठीक है, पत्रकार का कोई सच्चाई है कि पत्रकार का कोई जाति नहीं होता, ना कलाकार का जाति होता है, सीधी से। अब कोई आके कहे मैं यादव हूँ, हितैषी है मेरी, तो ये मूर्खता है, सीधी सी मैं जानता हूँ, मत करो आप।
मैं उनसे यही कहूँगा कि आप पत्रकारिता को अपने दायरे में रहकर और आप अपने समाज को जो जो इन्फॉर्मेशन देना है उस पर आप काम करें और दिल से, तहे दिल से समाज आप पर विश्वास करे, इसी की हम कामना करते हैं। और आपके चैनल Janmanch को भी कामना करते हैं कि बहुत धैर्यपूर्वक इस लड़की की बातों को आपने सुना और दिखाने का प्रयास किया, और हम लोग भी जो है पूरी की पूरी बातों को दिखाएंगे, इसका भी वादा करते हैं। ऐसे हम जी ई न्यूज़ बिहार के रिपोर्टर धर्मचंद यादव मेरा नाम हुआ, मुजफ्फरपुर से है।
हम तो इतने पत्रकार से तो आज तक नहीं भड़के, लेकिन उनसे क्यों भड़के?
कहाँ से आए हैं आप?
ऐसे हम पूर्वी चंपारण से आए हैं।
नहीं नहीं, कहीं ना कहीं देखिए बेटा, आपकी गलती नहीं है,
मतलब पत्रकार को कहीं ना कहीं अपने नियम और
अपने चैनल का
देखो मैं आपको नहीं कहूँगा, लेकिन इस तरह से वार्तालाप करना आपके माँ के साथ मैं कह सकता हूँ।
हम निमन टीवी से हैं, तो कहीं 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 ना कहीं मतलब अपने हम यहाँ पे आए हैं Pankaj Soni का जो घटना देखे इस बीच में मतलब इंफॉर्मेशन कंडक्ट करने, कहीं ना कहीं मतलब इस चीज़ को कुछ ज़्यादा लोगों में मतलब उजागर कर सके, बता सके, इसलिए हम लोग आए हैं।
यहाँ पे क्यों आए हैं?
मतलब पत्रकार का परिभाषा कुछ लोग ऐसे देते हैं कि मोबाइल लिए, माइक लिए, चल दिए, तो ऐसा नहीं होता है। कुछ ब्लॉगर भी आके मतलब इस सब न्यूज़ को कलेक्ट कर रहे हैं, वो लोग से मतलब समाज में गलत मैसेज जा रहा है, कुछ कुछ गलत गलत भी वो लोग बात बोल देते हैं। मतलब थंबनेल उन लोग का देखिए, बहुत से मतलब गलत गलत रहता है जो कि मतलब न्यूज़ से कहीं भी मतलब मैच नहीं खाता है।
थंबनेल में रहता है कुछ, अंदर जब क्लिक करते हैं खबर कुछ और रहता है, फेक खबर।
हाँ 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 हाँ। हाँ हाँ। और फेक खबर मतलब ज़्यादा करके चलाते हैं वो लोग। कहीं ना कहीं मतलब वैसे लोगों के चलते माहौल भी ख़राब होता है और वैसे लोगों के चलते मतलब कहीं ना कहीं मैं जो परिजन हैं उनके प्रतिष्ठा भी मतलब दाव पर लगा हुआ रहता है, जबकि ऐसे नहीं करना चाहिए। मतलब।
देखिए, कहने का मतलब मेरा एक ही, पत्रकारों से मेरा एक ही मकसद है कि आप सवाल करने आए हैं, सवाल कीजिए, क्योंकि पत्रकार का तो काम ही होता है सवाल करना, लेकिन थोड़ा प्यार से पूछिए, बच्चे हैं। और इनसे भी थोड़ा कहना चाहेंगे कि अगर आपसे कोई पूछने आता है सवाल तो सवाल को इत्मीनान से शांतिपूर्वक जवाब दीजिए, जो आपसे पूछा जाता है, जितना आपके पास जानकारी उसका जवाब दीजिए।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।